आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी सूरन की सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। बहुत ही आसान विधि बताऊंगी आपको सूरन की सब्जी बनाने की। सूरन को jimikand भी कहते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे मैंने वन के जी jimikand लिया था। jimikand को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है और इसके छिलके निकाल दिए हैं, मतलब इसे पील कर लिया है। इसे मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है और अब इसमें डाल रही हूँ दो बड़े कप जितना पानी। इसमें अब मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच जितना ड्राई मैंगो पाउडर। आपको ड्राई मैंगो पाउडर यानी अमचूर पाउडर ज़रूर डालना है। इससे क्या होता है कि सूरन गले में लगती नहीं है खाने में। तो इसे अब दो ब्रिसल आने तक मीडियम हाई फ्लेम में बॉयल कर लेंगे। तो यहाँ पे सूरन जो है वो बॉयल हो गई है। इसे निकाल करके एक छलनी में रख रही हूँ अब मैं, और इसे थोड़ा ठंडा करेंगे। अब सूरन ठंडी हो गई थी तो मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और अब ये जो पीसेस हैं ज़्यादा बड़े-बड़े हैं तो इनके इस तरीके से मोटे-मोटे स्लाइस कर लेंगे। आपको सूरन को केवल एक से दो ब्रिसल आने तक ही बॉयल करना है और इसे तुरंत गर्म पानी से निकाल करके छलनी में रख देना है। इससे क्या होगा, सूरन ओवर कुक नहीं होगी। अब इन स्लाइसेस को फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने छः से सात बड़े चम्मच ऑयल को गर्म कर लिया है। फ्लेम मैंने मीडियम रखी है और मीडियम फ्लेम में इस तरीके से सूरन को फ्राई करना है आपको। तो यहाँ पे मैं सारी सूरन के पीसेस डाल दूँगी और अब आपको सूरन को मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेना है जब तक जब तक कि एक अच्छा सा लाइट गोल्डन कलर ना ले ले। तो बस इसी तरीके से बीच-बीच में आप इसे पलटते रहें और फ्राई कर लें। तो जब भी सूरन की सब्जी बनाएं एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इसे ओवर कुक ना करें और इसमें ड्राई मैंगो पाउडर ज़रूर डालें जब आप इसे बॉयल करें। तो यहाँ पे सूरन बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है, इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो बस फ्लेम ऑफ कर रही हूँ मैं और इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो बस यहाँ पे मैंने सूरन को प्लेट में निकाल लिया है और ये देखिए सूरन कितने अच्छे से कुक भी हो गई है, ये देखिए। तो इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे ये जो ऑयल है इसमें से थोड़ा सा ऑयल मैंने कम कर लिया है और इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा। इसी के साथ में यहाँ पे मैंने बारीक काट करके दो प्याज ली हैं, आठ से दस कलियाँ बारीक काट के लहसुन की ली हैं और दो हरी मिर्च ली हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं प्याज डाल रही हूँ और प्याज को एक मिनट तक मैं भून लूँगी। फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी हुई है और इसी के साथ में अब इसमें मैं डाल दूँगी कटी हुई लहसुन यानी गार्लिक, साथ में हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डालें।
अब इसे थोड़ा सा भूनेंगे और इसमें अब मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जितना अजवाइन। आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं अजवाइन। और इसे आप गोल्डन होने तक इस तरीके से भून लेंगे। तो जब इस तरीके से लाइट गोल्डन कलर आ जाए ना, प्याज, लहसुन, मिर्च सब अच्छे से भुन जाए, तो इसमें मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पे आपको टमाटर की प्यूरी ही डालना है, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। और अभी अच्छे से इसे भूनेंगे। तो दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर। और अब सारे मसालों को अच्छे से आपको भूनना है। फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी हुई है। तो अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक सूखी लाल मिर्च, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और अब इसमें दो से तीन बड़े चम्मच पानी ऐड कर दूंगी। पानी ऐड करने से क्या होगा, सारे मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएंगे। तो यहाँ मैंने केवल दो से तीन बड़े चम्मच ही पानी ऐड किया है। और पानी ऐड करने के बाद अभी इसे बहुत अच्छे से भूनना है जब तक जब तक कि ऑयल ना इस तरीके से सेपरेट हो जाए। और अब इसमें डालेंगे आधा बड़ी चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर यानी अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर आपको ज़रूर ऐड करना है इसमें और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी थोड़ा सा और भून लेंगे। तो जब मसाला इस तरीके से अच्छे से भुन जाए, ऑयल सेपरेट हो जाए,
तो इसमें डालेंगे हरा धनिया और हरा धनिया डाल करके अभी बहुत अच्छे से एक मिनट तक और भून लेंगे। इससे जो ग्रेवी है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अच्छे तरीके से भूनने के बाद अब इसमें jimikand यानी सूरन जो हमने फ्राई की थी वो भी ऐड कर देंगे और बस थोड़ा सा मिक्स करेंगे। और अब इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पे मैं दो से तीन बड़े कप जितना पानी इसमें ऐड करूँगी।
और अभी बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक यानी सॉल्ट। और बस अभी फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब ढक्कन ढक के पाँच से छः मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम में आपको पकाना है। तो बस अब इसे मैं कवर कर दूंगी और पकने दूंगी। तो यहाँ पे सूरन को पकते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो एक बार इस तरीके से आपको बीच में चेक ज़रूर करना है। तो बस सूरन को और तीन से चार मिनट पकने देंगे। तो फिर से मैं इसका ढक्कन ढक दूंगी और इसे मीडियम फ्लेम में पकने दूंगी। तो यहाँ पे सूरन बहुत अच्छे से कुक हो गई है। इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस यहाँ पे सूरन की बहुत ही टेस्टी सी सब्जी बनकर के तैयार हो गई है। तो बस अब मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ। सूरन बहुत अच्छे से पक गई है।
और इसे मैं गर्मा गर्म सर्व करूँगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप Amazing kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.